दोस्तों, अगर आप WhatsApp यूज करते हो, WhatsApp के new features के बारे में जानना चाहते हो, तो आज का ये वीडियो आप सभी के लिए काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है, इंपॉर्टेंट है। आज के इस वीडियो में मैं आपको WhatsApp के 5 new features के बारे में बताने वाला हूं, क्योंकि WhatsApp दिन पे दिन अपडेट होता जा रहा है। WhatsApp के अंदर काफी सारे नए फीचर्स ऐड हो चुके हैं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप WhatsApp पर वीडियो कॉल करते टाइम फिल्टर ऐड कर सकते हो, बैकग्राउंड को आप कैसे चेंज कर सकते हो। दोस्तों, अब आप बहुत ही आसानी से WhatsApp पर वीडियो कॉल करते टाइम बैकग्राउंड को चेंज कर सकते हो। दोस्तों, इस तरह के काफी सारे फीचर्स WhatsApp के अंदर ऐड हो चुके हैं। अब आप WhatsApp status पर किसी को भी मेंशन कर सकते हो, क्योंकि जब हम इंस्टाग्राम पर स्टोरी ऐड करते हैं तो दोस्तों हमें वहां पर मेंशन का ऑप्शन मिलता है। अगर आप किसी को WhatsApp पर बर्थडे विश करते हो तो दोस्तों आप उसको WhatsApp status पर मेंशन कर सकते हो। इस तरह के काफी सारे फीचर्स के बारे में आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। वीडियो काफी ज्यादा जरूरी है तो वीडियो को पूरा जरूर देखना, और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अब चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, अब चलिए मैं आपको WhatsApp के new features के बारे में बताता हूं। ठीक है, आपको सबसे पहले अपने WhatsApp को अपडेट करना है। आपको जाना है प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद आपको यहां से अपने WhatsApp को अपडेट कर लेना है, तभी आपको नए फीचर्स शो होंगे। ठीक है, अब आपको WhatsApp को ओपन करना है। WhatsApp को ओपन करने के बाद आपको स्टेटस वाले सेक्शन पर टैप करना है। दोस्तों, अब आप बहुत ही आसानी से WhatsApp पर एक मिनट का स्टेटस लगा सकते हो। ठीक है, ये पहला फीचर है, नया अपडेट है, क्योंकि इसके पहले जब हम WhatsApp पर स्टेटस लगाते थे तो दोस्तों सिर्फ 30 सेकंड का WhatsApp status ऐड होता था। ठीक है, बाकी हमें आगे क्रॉप कर करके लगाना पड़ता था। लेकिन दोस्तों अब आप एक मिनट का WhatsApp status लगा सकते हो। आप यहां पर देख सकते हो 60 सेकंड तक आप WhatsApp status लगा सकते हो। ये पहला अपडेट है। ठीक है, अब आपको कट कर करके WhatsApp status नहीं लगाना होगा, आप एक साथ एक मिनट का WhatsApp status लगा सकते हो। ठीक है, इसके बाद दोस्तों अब जो हमारा दूसरा फीचर है, दोस्तों अब आप किसी के भी WhatsApp status को लाइक कर सकते हो। ठीक है, आप किसी के भी WhatsApp status को लाइक कर सकते हो। आप इस तरह WhatsApp status को ओपन करोगे तो दोस्तों आपको यहां पर एक लाइक का बटन शो होगा। ठीक है, आप WhatsApp status को लाइक कर सकते हो। ये दूसरा अपडेट है, दूसरा फीचर है। इसके बाद दोस्तों अब जो तीसरा फीचर है ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है दोस्तों, अब आप WhatsApp status पर किसी को भी मेंशन कर सकते हो। ठीक है, आपने इंस्टाग्राम पर देखा होगा जब हम स्टोरी ऐड करते हैं, ठीक है, तो वहां पर किसी को भी मेंशन कर देते हैं। किसी का बर्थडे है तो हम स्टोरी लगाते हैं, उसको वहां पर मेंशन कर देते हैं। तो दोस्तों सेम उसी तरह आप WhatsApp पर स्टेटस लगाकर किसी को भी मेंशन कर सकते हो, ठीक है। जिसको आप स्टेटस पर मेंशन करोगे उसके पास एक नोटिफिकेशन जाएगा, उसको पता चल जाएगा कि आपने अपने WhatsApp status पर उस व्यक्ति को मेंशन किया है, ठीक है। वो आपके WhatsApp status को देख सकता है, दोबारा से स्टेटस को लगा सकता है, ठीक है। तो कैसे मेंशन करते हैं, आपको प्लस पर टैप करना है, जो भी चीज़ आप स्टेटस पर लगाना चाहते हो, फोटो वीडियो, आपको उसको सेलेक्ट करना है, ठीक है। आपको अपने गैलरी से फोटो या वीडियो सेलेक्ट करना है, ठीक है। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर एक नया ऑप्शन शो होगा मेंशन का, ठीक है। आपको इस पर टैप करना है। जब आप इस पर टैप करोगे दोस्तों आपको यहाँ पर कॉन्टैक्ट्स शो होंगे, ठीक है। जिसको आप मेंशन करना चाहते हो आपको उसको इस तरह सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद ओके पर टैप करना है, वो व्यक्ति यहाँ पर मेंशन हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद आपको स्टेटस को लगाना है, जिसको आप मेंशन करोगे उसके पास नोटिफिकेशन चला जाएगा, उसको पता चल जाएगा कि आपने अपने WhatsApp status पर उसको मेंशन कर रखा है, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह आप किसी को भी WhatsApp पर बर्थडे विश कर सकते हो, किसी को भी WhatsApp status पर मेंशन कर सकते हो, ठीक है। ये जो फीचर है ये काफ़ी कमाल का फीचर है। इसके बाद दोस्तों अब जो हमारा चौथा फीचर है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दोस्तों अब आप वीडियो कॉल पर वीडियो कॉल करते टाइम फिल्टर ऐड कर सकते हो। ओके, मैं आपको एक वीडियो कॉल करके दिखाता हूं। तो हमने WhatsApp पर वीडियो कॉल कर दिया, ठीक है। आप देख सकते हो वीडियो कॉल हमने कर दिया है और यहां पर वीडियो कॉल आ चुका है, ठीक है। हमने वीडियो कॉल को उठा लिया, रिसीव कर लिया, ठीक है। दोस्तों अब आपको यहां पर, आपको यहां पर मैं सबसे पहले आवाज कम कर देता हूं। दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिलेगा फिल्टर का, ठीक है। आपको इस पर टैप करना है। जब आप इस पर टैप करोगे तो दोस्तों आपको यहां पर फिल्टर का ऑप्शन मिलेगा। आपको फिल्टर इस तरह सेलेक्ट करना है, ठीक है। जब आप फिल्टर सेलेक्ट करोगे, ठीक है, सामने वाले व्यक्ति के पास फिल्टर में आपका फोटो, आपका वीडियो शो होगा। आप यहां पर देख सकते हो हम फिल्टर ऐड कर रहे हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये चौथा फीचर है, आप WhatsApp पर वीडियो कॉल करते टाइम फिल्टर ऐड कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद दोस्तों अब जो हमारा पांचवां फीचर है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप वीडियो कॉल का बैकग्राउंड चेंज कर सकते हो, ठीक है। आप वीडियो कॉल का बैकग्राउंड चेंज कर सकते हो। आपको यहाँ पर बैकग्राउंड का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर टैप करना है, ठीक है। जब आप इस पर टैप करोगे आपको यहाँ पर काफ़ी सारे बैकग्राउंड मिलेंगे। आप यहाँ पर देख सकते हो बैकग्राउंड चेंज हो चुका है, ठीक है।
तो इस तरह आप WhatsApp पर वीडियो कॉल करते टाइम बैकग्राउंड को चेंज कर सकते हो, बैकग्राउंड को ब्लर कर सकते हो। आपको यहाँ पर काफ़ी सारे फोटोज मिलेंगे, आप देख सकते हो काफ़ी सारे वॉलपेपर दिए गए हैं जिनको आप बैकग्राउंड पर ऐड कर सकते हो। ठीक है, काफ़ी टाइम ऐसा होता है कि हम ऐसी जगह पर होते हैं जहाँ से वीडियो कॉल नहीं कर पाते हैं, हम वीडियो कॉल करना ही नहीं चाहते हैं। तो दोस्तों अगर आप बैकग्राउंड नहीं दिखाना चाहते हो तो आप वीडियो कॉल पर बैकग्राउंड को चेंज कर सकते हो। ठीक है, ये जो फीचर है काफ़ी ज़बरदस्त फीचर है, आप देखो। ओके, अगर आप बैकग्राउंड को ब्लर करना चाहते हो तो आप बैकग्राउंड को ब्लर भी कर सकते हो। तो दोस्तों इस तरह आप इन WhatsApp के 5 फीचर्स को यूज कर सकते हो। ये फीचर्स आपको तभी मिलेंगे जब आप अपने WhatsApp को प्ले स्टोर से अपडेट करोगे। ठीक है, अगर आपने अपने WhatsApp को अपडेट नहीं किया है, नए वर्जन का WhatsApp install नहीं किया है, तो आपको ये फीचर्स नहीं मिलेंगे। ठीक है, तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियोस बनाता रहता हूं। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।